नमस्कार दोस्तों, क्या हाल है आपके? चैनल में आपका स्वागत है। इस बार मैं नीलू कुतिया की स्टोरी पहले नहीं सुनाऊँगा, पहले मैं रियल मुद्दे पे बात करूँगा। रियल मुद्दा जैसे कि आप थंबनेल एंड टाइटल से समझ ही गए होंगे कि हमारे देश के एक कुख्यात बिजनेसमैन अदानी जी वर्ल्ड के सेकंड रिचेस्ट पर्सन बन चुके हैं, ठीक है। उन्होंने अभी अभी कोई बर्नार्ड अर्नोल्ट नाम का बंदा था, उन्हें पीछे छोड़ दिया है। Gautam Adani जी के आगे अब सिर्फ इलॉन मस्क है, ठीक है। क्या पता कुछ टाइम बाद वो इलॉन को भी पीछे छोड़ दे। सो टेक्निकली वर्ल्ड का सेकंड रिचेस्ट पर्सन इंडियन है, देसी है, बट स्टिल कुख्यात है, ठीक है। क्यों है उसके बारे में बात करते हैं। अब आते हैं हम नीलू कुतिया की स्टोरी पे। सो क्या था, एक बार मैं गाड़ी चला रहा था रास्ते में और एक चौक पे मुझे नीलू कुतिया मिलती है, वो मुझसे भीख मांगने लगती है, तो मैं उसे दस रुपये दे देता हूँ, ठीक है। ऐसे ही मैं दिन में पचास क्रॉसिंग्स क्रॉस करता हूँ और हर क्रॉस पे मुझे एक नीलू कुतिया मिलती है और उसे मैं दस रुपये दे देता हूँ। तो टोटल मैं दिन के पाँच सौ रुपये अप्रॉक्सीमेट ऐसे ही खर्च कर देता हूँ, दान दे के, भीख दे के, पुण्य कर रहा हूँ ना। और इसी तरह से मैं मंथली कितने रुपए, पंद्रह हजार रुपए उड़ा देता हूँ और ईयरली एक लाख अस्सी हजार रुपए उड़ा देता हूँ। एक बार कैलकुलेट भी कर लेता हूँ, क्या पता बेइज्जती हो जाए। हाँ ठीक है, कैलकुलेशन सही है, साइड में कैलकुलेटर चल रहा है। साल में मेरे एक लाख अस्सी हजार ऐसी फुर्र हो गए, क्योंकि मैं तो एक अच्छा आदमी हूं। बट अगर वो अप्रॉक्सीमेट दो लाख रुपए मैं ऐसी भीख में न गवा के शहर के चार जगह पचास पचास हजार के चार खोखे खोल देता और वहां पे एक एक नीलू कुतिया को बिठा देता एज अ सैलरी, ठीक है, तो क्या बेटर है? मैं भीख नहीं दूंगा, मैंने पैसे सेव किए, मैंने शहर के चार जगह चार खोखे खोल दिए, बिजनेस खोल दिया, धंधा खोल दिया और वहां पे चार नीलू कुतिया को जॉब पे रख दिया अलग अलग। क्या वो बेटर है या दान देते रहना बेहतर है? बेटर है, ठीक है। मेरे भी पैसे जा रहे हैं, नीलू कुतिया जितनी भी है वो अगले दिन फिर से भीख मांग रही है। वो कल भी भिखारी थी, आज भी भिखारी है, परसों भी भिखारी ही होगी। क्या सही है आपके दिमाग के हिसाब से? ये जो छोटी सी बात है ना, ये हमारे बुद्धि में घुसती नहीं है, क्योंकि India and Indians are basically socialist in nature.
और इसलिए इस देश का कुछ नहीं हो पाया। और अगर कुछ हो पाया तो 1990 के बाद ही स्टार्ट हुआ, टेक्निकली 1991, क्योंकि उससे पहले तो हम भाई छठे हुए सोशलिस्ट थे और लंका बच गई थी इस देश की। अभी जो ये पाकिस्तान और श्रीलंका का हाल हो रखा है, वैसा ही कुछ हाल था हमारा भी। हमें पता नहीं था, बट यही था, क्योंकि हम सोशलिस्ट थे और उसी हिसाब से चलते थे। जवाब मिला आपको? क्या बेटर है, चार नीलू कुतिया को जॉब दे देना या फिर पचास नीलू कुतियास को हर रोज दस दस रुपए भीख देते रहना। वो कल भी भिखारी रहेगी, परसों भी भिखारी रहेगी, आपके दान देने की वजह से। लेकिन आपने एक दिमाग लगा के एक धंधा खोल दिया, बिजनेस खोल दिया, आपने पचास में से चार नीलू कुतियास की जिंदगी बेटर कर दी, उनको नेक्स्ट लेवल पे ले आए, उनको एक जॉब मिल गई, आपको भी कट मिल रहा है, आपको भी पैसे आ रहे हैं, नीलू कुतिया के घर में भी पैसे आ रहे हैं। अब बाकी की जो 46 नीलू कुतियास थी वो मेरे जैसे डेढ़ शाने अगर कहीं और होंगे तो उनके वहां जॉब पे लग जाएंगी। Free market capitalism works like this. आपकी दान देने की जो टट्टी, जो एक बुद्धि है ना आपके, मतलब पूरे इंडिया की, कि हाँ भाई दान देना, ओहो हो दक्षिणा दान, दक्षिणा इज अलग वर्ड, it's a good thing, पुण्य करो, है भिक्षाम देही करो, यही चीज हमें लेके डूबी है। और इसलिए Gautam Adani का नाम सुन के कुछ लोगों के या मोस्ट ऑफ द लोगों के पिछवाड़ों में मिर्ची लग जाती है, ये तो मोदी के साथ मिला हुआ है, मोदी की वजह से ये अमीर होता जा रहा है। अरे भाई मोदी तो Gautam Adani के गुल्लक में बैठता है, उनके नीचे बैठता है, उनके लिए, अ, कर्जे लिए जाते हैं, उनके लिए कर्जे माफ किए जाते हैं। भैया देखो, कर्जे लिए जाते हैं धंधे खोलने के लिए, बिजनेस खोलने के लिए, एंड बिजनेस जितना, जितना ज़्यादा खुलेगा उतनी ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ होगी। फिर अब जॉब अपॉर्चुनिटीज़ नहीं होती तो तुम फिर रंडी रोना भी करते हो कि भाई जॉब नहीं है, जॉब नहीं है, मोदी ने किया क्या। भाई मोदी कहाँ से जॉब ला के देगा? मोदी क्या, मोदी क्या जॉब की माँ है जो जॉब पैदा करती रहेगी? नहीं भाई, वो इस तरह से बिजनेसमैन को सपोर्ट करता रहेगा, लीगली एंड इलीगली, अगर आपके डिक्शनरी से देखें, और तब जॉब क्रिएट होगी, तब आपके घर में भी पैसा आएगा और अदानी साहब भी अमीर बनेंगे, देश का नाम रोशन करेंगे और इंडिया एक पावरफुल एरिया बनेगा। नहीं, लेकिन नहीं, तुम्हें तो दान देनी है, दक्षिणा देनी है, है ना।
यही प्रॉब्लम है इस देश की। We are socialist by mindset. हमें फ्री मार्केट, हमें कैपिटलिज्म समझ नहीं आता। मुझे नहीं लगता आधे से ज़्यादा बातें ये जो मैं बोल रहा ये भी किसी को समझ आएगी, पर मैंने कोशिश करी नीलू कुतिया की स्टोरी से आप लोगों को समझाने की। अगर समझ में आया तो बढ़िया, नहीं समझ में आया तो ले लो, क्योंकि तुमने, तुम्हारे जैसे लोगों ने देश की पहले से ही ले रखी है। तुम ही हो जो सोचते हो कि भाई हम तो बहुत बड़े पुण्य वाले हैं, हम तो दानवीर कर्ण हैं, लेकिन भैया तुम ही थैनोस हो। थैनोस भी सोचता था मैं सही हूं, ठीक है, तुम भी वही थैनोस जैसे हो। तुम्हारे वजह से ये देश आगे नहीं बढ़ पाया। अच्छाई, हद से ज्यादा अच्छाई हग के ले डूबती है, ठीक है। Free market, capitalism is the only thing जिसके कारण आपके घर में चूल्हा जलेगा, देश आगे बढ़ेगा, लोग अमीर बनेंगे। ये है। और अगर गरीब हो तो बच्चे कम पैदा करो, पैदा ही मत करो जब तक कि नेक्स्ट लेवल पे नहीं पहुंच जाते, ठीक है। सो इस वीडियो में बस इतना ही। आ, मैं हार्टली दिल से कांग्रेट्स करना चाहता हूं Gautam Adani जी को कि वो फर्स्ट नंबर पे भी पहुंचे, सेकंड पे पहुंचे, देश का नाम रोशन हुआ है। बढ़िया, बहुत बढ़िया। Thank you very much. Video पसंद आई तो लाइक कर सकते हैं, और अगर कैपिटलिज्म या समझदारी बातें समझ नहीं आती तो डिसलाइक कर दो दो बार, I don't care. कोई क्वेरी है, कोई कमेंट है, कुछ भी लिखना हो, जय श्री राम लिख दो, मुझे खुशी होगी, कमेंट कर दो प्लीज। एंड सब्सक्राइब भी कर सकते हैं चैनल को, मजा आ जाएगा। So thank you very much, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।